स्वरा वेदान्त की नजरों के सामने ध्वनी की शादी हुई पूरी ध्वनी ने की दुलहे की अदला बदली कलर्स टीवी के शो सुहागन के अपकमिंग अपिसोड में हम यह देखने मिलेगा जैसा की स्वरा जल से जल ध्वनी के शादी का मंडप लगाती है ताकि वो ध्वनी और ढोल राम यानि के वेदान्त के घर के नौकर के साथ ध्वनी की शादी पूरी करवा सके और यहाँ पर ध्वनी को स्वरा ही मंडप तक लेकर आती है जहाँ पर दुलहा पहले ही मंडप पर सहरा सजा के बैठा हुआ होता है और यहाँ पर शादी की रस्प में शुरू हो जाती है जहाँ पर वेदान्त और स्वरा के नजरों के सामने ही ध्वनी की शादी होती हुई नजर आ रही है यहां पर वर्वाला की रसम पूरी होती है जहां पर सवरा अपनी जीत की खुशी मनाती हुई नजर आ रही है लेकिन यहां पर सभी खेहोश उड़ जाते हैं जब धोल राम दोड़ते हुए शादी के मंदप पर ना मौझूद देख वेदांत और सवरा दोनों ही शौक्ड हो जाते हैं और यहां पर हर कोई ये सोच रहा होता है कि आखिरकार ध्वनी के साथ कौन से दुढ़े करने शादी की है और सहरे के पीछे कौन है जहां पर जब दुढ़े के सर से सहरा उठता है तो यहां पर सभी के होश उड़ जाते हैं ध्वनी के दुढ़े को देखकर वेल ऐसा में देखना इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि आखिरकार कौन है ध्वनी का दुला वेल क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले